Hello guys, so most welcome in our YouTube channel Rankers number one पर। Polytechnic सेमेस्टर की तैयारी हमारे चैनल पर बहुत तेज़ी से करवाई जा रही है। तो आज हम लेकर आ गए हैं APPLIED PHYSICS के फर्स्ट सेमेस्टर में जिन जिन स्टूडेंट की बैक थी APPLIED PHYSICS में, उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाने वाले हैं, सेम टू सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं APPLIED PHYSICS के, ठीक ना। जिन जिन स्टूडेंट की बैक थी वो अच्छे से प्रिपेयर करिएगा ये क्वेश्चन को। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में कंफर्म है कि सेम टू सेम क्वेश्चन आने वाले हैं, इनके अलावा कुछ नहीं पूछे जाने वाला है। तो हमने आप लोगों को सेकेंड सेमेस्टर के सभी सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड किए थे, जिससे सभी सभी same to same question match हो गए थे और वैल्यू तक नहीं चेंज हुई थी। तो आज हम लेकर आ गए हैं APPLIED PHYSICS के फर्स्ट सेमेस्टर के बैक पेपर के लिए स्पेशल क्वेश्चन है, कम से कम बीस क्वेश्चन है। इन क्वेश्चन को अगर आप लोग तैयार कर लेते हैं ना तो आपके चालीस प्लस तो स्कोर हो ही जाएगा और आपके जिन स्टूडेंट को डर लग रहा है कि आपकी बैक भी नहीं क्लियर होगी, उनकी भी बैक क्लियर हो जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप बात करें जो आप लोग का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विमीय समांगता के सिद्धांत का उल्लेख कीजिए तथा उस विमीय समीकरण लिखिए। जो विमीय जो फर्स्ट देखो chapter wise chapter wise question लिए गए हैं, सब चैप्टर सब सभी चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं, तो आप लोग को परेशानी भी नहीं होगी और अच्छे से क्वेश्चन भी आप लोग को मिल जाएँगे। और आप लोग को लास्ट में बताया जाएगा कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, आप लोग पीडीएफ आराम से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है विमीय समांगता के सिद्धांत जो है उसको उल्लेख करना है तथा विमीय समीकरण जो होता है उसको भी लिखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो नंबर में आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है यह क्वेश्चन। और जो सेकंड क्वेश्चन है विमीय विश्लेषण के गुण तथा दोषों के लिए, ये भी आपको दो नंबर के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। विमीय विश्लेषण के जो गुण है तथा उनके दोष हैं उनको आपको लिखना है, ठीक ना। ये आपका पाँच नंबर में तीसरा क्वेश्चन पाँच नंबर में आप लोग का पूछा जाएगा, विमीय विधि से दर्शाइए कि सरल लोलक के आवर्तकाल के लिए जो समीकरण होता है टी बराबर टू पाई एल बाई जी जो होता है ये गलत है, इनका सही समीकरण लिखिए, ठीक है ना। विमीय विधि से तुमको दर्शाना है कि ये जो सरल लोलक के आवर्तकाल के लिए ये आपका जो सूत्र है ये गलत है और आप लोग का जो सही समीकरण है उसको आप लोग को फाइंड करना है। ये आपका क्वेश्चन पाँच नंबर में पूछा जाता है, पाँच नंबर में पूछा जाता है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से। तो ये क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है ना। जो अगले क्वेश्चन की बात करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक घन का द्रव्यमान के मापन में तीन प्रतिशत की त्रुटि है, ठीक है ना। एक घन है उसके द्रव्यमान के मापन में तीन प्रतिशत की त्रुटि है तथा प्रत्येक भुजा के मापन में दो परसेंट की त्रुटि है, ठीक है ना। कितना है, एक यदि एक घन के द्रव्यमान मापन में तीन परसेंट की त्रुटि है तथा प्रत्येक घन के, प्रत्येक भुजा के मापन में दो परसेंट की त्रुटि है तो घनत्व के घनत्व के मापन में अधिकतम प्रतिशत त्रुटि ज्ञात करना है, मैक्सिमम प्रतिशत त्रुटि आप लोग को ज्ञात करना है, ठीक ना। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। जो अगले क्वेश्चन की बात करें, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सार्थक अंक तथा उनके सवाल उनके सवाल। जो सार्थक अंक हैं सबसे पहले उसको देखना आप लोगों को सार्थक अंक कैसे निकाला जाता है तथा उनके सवाल जो प्रतिशत त्रुटि की प्रतिशत त्रुटि की परिभाषा भी दीजिए। जो आप देखो आप लोग को जो क्वेश्चन बनता है सार्थक अंक क्या है सबसे पहले तथा सार्थक अंक सार्थक अंक कैसे निकाला जाता था, प्रतिशत जो त्रुटि होती है, ठीक है ना, परसेंटेज एरर होता है, उसको आप लोग को फाइंड करना है। तो लिखना आप लोग को परिभाषा। दो नंबर के आप लोग के एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप लोग इन क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर करिएगा। मैं बार बार कह रहा हूँ कि अगर इन क्वेश्चन में आप लोग को फिगर है तो फिगर भी बना के रहिएगा, क्योंकि फिगर जब रहते हैं ना तो इनका अलग से टीचर के पास इम्पैक्ट जाता है जब आप लोग बनाते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कार्य ऊर्जा प्रमेय का उल्लेख कीजिए। जो कार्य ऊर्जा प्रमेय है, वर्क एनर्जी जो थ्योरम है, उसको आप लोग को लिख कर आना है विद आप लोग को डेरिवेशन जो इसका है उसको फाइंड करके आना है, तब जाके आप लोग को पाँच नंबर क्वेश्चन है तो पाँच नंबर मिलने वाले हैं आपके एग्जाम में। नहीं तो आप लोग को ये दो से तीन नंबर मिल जाएंगे, ज़्यादा आप लोग स्कोर भी नहीं कर पाएंगे। तो आप लोग को पूरा डेरिवेशन करके आना है, ठीक ना। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदिश योग के त्रिभुज का नियम। जो सदिश योग है उसके त्रिभुज के जो नियम होता है उसको आप लोग को लिख कर आना है। बल तथा संवेग की परिभाषा दीजिए। जो फोर्स तथा संवेग है उसकी आप लोग को परिभाषा देना है तथा मात्रक तथा विमीय सूत्र तक ज्ञात करके आना है, ठीक ना। अगर आप लोग को ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो सबसे पहले आप लोग डिफिनेशन लिखिए, उसके बाद मात्रक लिखिए, उसके बाद आप लोग विमीय सूत्र लिखिए। कहाँ से कहाँ नंबर काटेगा एग्जामिनर, वो सोचेगा कि कहाँ नंबर काटो, ये तो सब कुछ लिखा हुआ है। तो इसलिए आप लोग को सब बढ़िया हेडिंग वाइज डालकर आप लोग को लिखना रहता है, ठीक ना। तब जाके आप लोग का एक अच्छा स्कोर आप लोग B T U P board में कर पाते हैं। नहीं बी टी यू पी क्या होता है कि आप लोग की रेटिंग देखता है, बस आप लोग कुछ नहीं लिखे हैं, एक, एक तरफ से लिखे हैं तो उसको पूरा काट देता है। अगर आप लोग हेडिंग वाइज लिखते हैं तो उसका अलग से इम्पैक्ट जाता है, और अगर फिगर बनाते हैं तो उसका कुछ अलग से ही इम्पैक्ट जाता है टीचर के पास, तब जाके आपकी कॉपी अच्छे से होती है और अच्छा स्कोर आप लोग कर पाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल तथा संवेग की परिभाषा, मात्रक तथा विमीय सूत्र ज्ञात कीजिए। ये हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, दो पिंडों के लिए रेखीय संवेग संरक्षण का जो नियम होता है, रेखीय संवेग संरक्षण का जो नियम होता है उसको आप लोग को लिख कर आना है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभिकेंद्र त्वरण क्या है, अभिकेंद्र त्वरण क्या है तथा इसके सूत्र का निगमन करें। जो ए बराबर ए बराबर होता है वी स्क्वायर बाई आर होता है अभिकेंद्र त्वरण के सूत्र, इसका निगमन करके आप लोग को आना है। पाँच नंबर क्वेश्चन है, इसलिए आप लोग निगमन करके आइएगा, ठीक है ना। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, शायद सेम टू सेम क्वेश्चन आप लोग को यही सेम टू सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाए, ठीक ना।
और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप केंद्रित के जो सिद्धांत होता है, कार्य सिद्धांत, उसको लिखना है कि आप केंद्र का जो कार्य कार्य सिद्धांत है किस क्रिया पर आधारित होता है और कैसे वर्क करता है, इसको आप लोग को लिख कर आना है। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फ्रिक्शन वाले चैप्टर से, घर्षण वाले चैप्टर से, घर्षण फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स क्या है, घर्षण कोण क्या है तथा घर्षण गुणांक की परिभाषा दीजिए। ये देख लीजिए, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हंड्रेड परसेंट बता दे रहे हैं, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगर नहीं पूछा जा सकता, अगर आपके पाँच नंबर क्वेश्चन में से कोई क्वेश्चन आप लोग को नहीं आता है तो आप ये क्वेश्चन को रट के जाइएगा, ये क्वेश्चन को आप उसके स्थान पर रख दीजिएगा, जिससे आप लोग को अगर पाँच नंबर क्वेश्चन है तो तीन से चार नंबर मिल जाएंगे डेफिनेटली, ठीक है ना। इसलिए आपको पूरा गलत होने से अच्छा तो मिल ही जाएंगे। तो ठीक, जो आप लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमांत घर्षण क्या है तथा सीमांत घर्षण के नियम लिखिए। जो सीमांत घर्षण होता है वह क्या है तथा उसके आप लोग को नियम लिखकर आना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक ना। जो अगला क्वेश्चन है, संरक्षी तथा असंरक्षी बलों से क्या तात्पर्य है? जो संरक्षी बल होते हैं उनसे क्या तात्पर्य है तथा असंरक्षी बल जो होते हैं उनके उनसे क्या तात्पर्य है। आप लोग को क्या करना है, सबसे पहले संरक्षी बल लिखना है, उसकी डिफिनेशन लिखनी है तथा विद एग्जाम्पल के साथ आप लोग को लिख कर आना है, ठीक है ना। जो अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें, घूर्णन गति तथा स्थानांतरित गति क्या होती है। घूर्णन गति तथा स्थानांतरित गति में को आप लोग को समझाना बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी बन रही है कि सेम टू सेम क्वेश्चन पूछे जा सकें, ठीक है ना। ठीक, तो आप लोग का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोणीय संवेग तथा बल आघूर्ण की परिभाषा लिखिए, ठीक है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोणीय संवेग किसे कहते हैं तथा बल आघूर्ण की परिभाषा आप लोग को लिख कर आनी है। तथा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन में जड़त जड़त आघूर्ण तथा घूर्णन त्रिज्या की परिभाषा लिखिए। ये ऐसे क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग इन क्वेश्चन को जरूर से जरूर प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है ना। अभी आपके पास टाइम है फिजिक्स के एग्जाम होने में, आपकी बार अगर आप लोग बैक नहीं चाहते हैं, आपकी बार सोचते हैं कि हमारी बैक क्लियर हो जाए, तो आप लोग ये क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट रट के जाइएगा, ठीक है ना। जो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो नेक्स्ट बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, केपलर के जो ग्रहों संबंधी नियम होते हैं, तीन नियम होते हैं, उनको आप लोग को करना है विद डेरिवेशन विद फिगर के साथ। आप लोग को केपलर जिला होते हैं, केपलर के ग्रहों की गति संबंधी नियम आप लोग को लिखकर आने हैं। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन होता है जो उनका निगमन करना है। सबसे फर्स्ट हुआ है एच ऊंचाई पर ऊपर जाने पर, एच ऊंचाई पर ऊपर जाने पर जो गुरुत्वीय त्वरण के मान यानी कि स्मॉल जी में जो परिवर्तन होता है तथा नीचे आने पर एच एच ऊंचाई के नीचे आने पर आप लोग को जो गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन होता है, इनका सूत्र का निगमन आप लोग को करना है, ठीक है ना। विद निगमन करना है, विद डेरिवेशन करना है। ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बता रहे हैं, ये क्वेश्चन जरूर आएगा। आप लोग ये क्वेश्चन को छोड़िएगा मत, ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो आप लोग ये क्वेश्चन को जरूर तैयार कर लीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पलायन वेग की परिभाषा दीजिए तथा पलायन वेग तथा कक्षीय जो चाल में जो संबंध होता है उसको आप लोग को स्थापित करना है, ठीक है ना। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पलायन वेग की परिभाषा दीजिए, पलायन वेग क्या है तथा तथा पलायन वेग तथा कक्षीय चाल में जो संबंध होता है उसको आप लोग को लिख कर आना है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा की दृष्टि से यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने की फुल पॉसिबिलिटी होती है। उपग्रह की परिभाषा दीजिए, उपग्रह के प्रकार लिखिए। इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, बट आप लोग को एक बार पढ़ लेना है क्योंकि बैक पेपर है, कहीं से भी उठाकर आप लोग को क्वेश्चन दे सकता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में कंफर्म है, हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट गारंटी ले सकते हैं कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएगा। बर्नौली के प्रमेय का उल्लेख कीजिए तथा उसे सिद्ध करिए। बर्नौली की जो प्रमेय होती है पी प्लस पी प्लस एक बटे रो वी स्क्वायर प्लस ए रो जी एच बराबर जो नियतांक होता है उसको आप लोग को विद फाइंड करना है, विद डेरिवेशन करना है, विद फिगर के साथ आप लोग को बर्नौली थ्योरम बनाकर आनी है, ठीक है ना। जो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, केस नली में द्रव के उन्नयन का सूत्र जो स्थापित करना है, जो केस नली में द्रव के उन्नयन का जो फार्मूला होता है उसको आप लोग को स्थापित करने के आना है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा की दृष्टि से ऐसे क्वेश्चन उठाए गए हैं, प्रत्येक चैप्टर से ऐसे क्वेश्चन उठाए गए हैं कि आपके एग्जाम में कन्फर्म ही कन्फर्म है कि सेम टू सेम क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। जो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, स्टोक का नियम किसे कहते हैं। जो श्यानता गुणांक का आपका स्टोक श्यानता के संबंधी आपका स्टोक का नियम होता है उसको आप लोग को लिख कर आना है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है रेनाल्ड संख्या को परिभाषित कीजिए। जो रेनाल्ड संख्या होती है उसको आप लोग को परिभाषित करना है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ऐसा क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, उष्मीय चालकता गुणांक से आप क्या समझते हैं, उष्मीय चालकता गुणांक क्या होती है तो उसके बारे में आप लोग को लिख कर आना है, ठीक है ना। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो अगला क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन है कि इनमें से एक नियम आप लोग का पूछा ही पूछा जाना है। ऊष्मागतिकी का या आपको शून्यांक नियम पूछ सकता है, या प्रथम नियम पूछ सकता है, या द्वितीय नियम पूछ सकता है। इनमें से एक क्वेश्चन आप लोग का हंड्रेड परसेंट पूछे जाने वाला है, विद आप लोग को पाँच नंबर में ये क्वेश्चन पूछे जाने वाला है। तो आप लोग क्यों पाँच नंबर गवा रहे हैं, आप लोग आराम से करिएगा। ऐसे क्वेश्चन है कि आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे की पॉसिबिलिटी है कि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर पूछे जाने वाले हैं। तो आप लोग अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आप लोग के लिए इतना मेहनत करते हैं, क्वेश्चन बनाते हैं जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आते हैं और आपका भला भी हो जाता है, आपका एग्जाम भी क्लियर हो जाता है। तो आपको एक छोटा सा काम करना रहता है, चैनल को सब्सक्राइब करना रहता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यार, ज़्यादा मेहनत नहीं पड़ती, बस एक आप लाल वाला बटन दबाना रहता है तो आप लोग तुरंत क्लिक कर दीजिए।
जिससे आपको हर सब्जेक्ट के थर्ड सेमेस्टर की अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं, किसी भी सेमेस्टर की आप लोग तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर आसानी से आप लोग को तैयारी करवाई जाएगी, आप लोग परेशान मत होइएगा, ठीक है ना। तो आप लोग अब मेन क्वेश्चन आता है कि सर हमें ये क्वेश्चन की पीडीएफ कहाँ से मिलेगी, तो आप लोग को जो पीडीएफ मिलेगी मैं इसी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दूंगा, ठीक है ना। टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पर आप लोग को ये पीडीएफ आप लोग को देखने को मिल जाएगी, आराम से आप लोग वहां से प्रत्येक क्वेश्चन देख सकते हैं। अगर आप लोग सोल्यूशन के साथ चाहते हैं तो सोल्यूशन के साथ भी आप लोग को मिल जाएगी, आप लोग को घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। तो आप लोग को अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और आप लोग को कमेंट करके बताइए कि आप लोग को कौन सा टॉपिक का सोल्यूशन चाहिए, उस टॉपिक का हम सोल्यूशन के साथ वीडियो लाएंगे। और आप लोग को कौन से सब्जेक्ट की और सब्जेक्ट की बैक पेपर के क्वेश्चन चाहिए वो भी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching guys.